नमस्कार, इस वक्त की बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। इस खबर को लेकर पूरी मैं आपको विस्तार से जानकारी दूं उससे पहले कहना चाहूंगा कि इस बार राजनीति से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले जानने के लिए आप हमें ट्विटर पर जाकर के फॉलो कीजिए। ASHOK SHERA 94 के नाम से ट्विटर पर हमें सर्च कीजिए और वहां पर जाके हमें फॉलो कीजिए, ताकि हर छोटी बड़ी खबर आपको राजनीति से जुड़ी सबसे पहले वहां मिलेगी। क्योंकि राजस्थान में इन दिनों चुनावी माहौल चल रहा है, ऐसे में हर कोई व्यक्ति यही चाहता है कि राजनीति से जुड़ी क्या खबर चल रही है। और अब बात करते हैं कि इस वक्त की बड़ी खबर निकलकर सामने क्या आ रही है, क्योंकि आज पूरे प्रदेश में जब बीजेपी की एक पंद्रह नामों की सूची जारी हुई, उसके बाद से बाड़मेर और पचपदरा का नाम चर्चाओं में था कि आखिर भाजपा बाड़मेर से किसको टिकट देगी। तो इसको लेकर मैं अपडेट देना चाहूंगा कि बाड़मेर विधानसभा से भाजपा ने अपना प्रत्याशी लगभग लगभग तय कर लिया है। अब आधिकारिक रूप से घोषणा बाकी है और वो नाम है दीपक कड़वासरा का, क्योंकि प्रियंका चौधरी के नाम को लेकर कई प्रकार के प्रयास केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी ने किए। इस बात से नकारा नहीं जा सकता कि बाड़मेर विधानसभा से इस बार प्रियंका चौधरी के प्रति लोगों में जबरदस्त भावना थी, लेकिन उसके बावजूद भाजपा ने अपना प्रत्याशी दीपक कड़वासरा को बना दिया है। और अगर बात पचपदरा की करें तो वहां पर भी भजन गायक प्रकाश माली का नाम प्रमुखता से चल रहा था, इसके अलावा परशुराम गिरी का भी नाम चल रहा था, लेकिन वहां पर जो नाम है अभी अरुण चौधरी का नाम सामने आ रहा है, जो पूर्व मंत्री अमराराम चौधरी के बेटे हैं। और वहीं धौलपुर के बाड़ी विधानसभा को लेकर भी कई प्रकार की बातें थी, तो वहां पर उन्होंने कांग्रेस के विधायक गिरिराज मलिंगा ने आज पहले भाजपा ज्वाइन की और बाड़ी से भी भाजपा टिकट गिरिराज मलिंगा को देगी। ये तीन नाम जो हैं लगभग लगभग तय हो चुके हैं। अब भाजपा की अगली सूची में इनकी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है, क्योंकि राजस्थान की 200 विधानसभाओं में से भाजपा ने एक विधानसभाओं पर अपने प्रत्याशी घोषित किए थे, लेकिन तीन विधानसभाएं ऐसी थी जिनको लेकर भाजपा के अंदर इस बात को लेकर दांव पेच फंसा हुआ था कि आखिर ये टिकट किसको दी जाए। तो इस वक्त की बड़ी अपडेट ये है कि बाड़मेर से दीपक कड़वासरा और पचपदरा से अरुण चौधरी और साथ ही साथ बाड़ी से गिरिराज मलिंगा के नाम लगभग लगभग फाइनल हो चुके हैं। अब कोई इसमें बड़ी दखलंदाजी होती है तो हो सकता है कि कोई नाम फेरबदल हो, लेकिन हमारे बीजेपी के सूत्रों की माने तो ये सूची बनकर तीन नामों की तैयार हो चुकी है और अगले ही कुछ मिनटों में ये सूची जो है जारी हो जाएगी। इसके साथ और अगर बड़ी खबर दूसरी की बात करें तो पूर्व सांसद और बीजेपी के नेता कर्नल सोनाराम चौधरी ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है, उनकी घर वापसी हो गई है और हो सकता है कि कांग्रेस की अगली सूची में कर्नल सोनाराम चौधरी को गुड़ामालानी से प्रत्याशी बनाया जा सके। तो ये बहुत बड़ी खबर इस वक्त की जो पश्चिमी राजस्थान से निकलकर सामने आ रही है। हालांकि अब जैसे ही सूची जारी होगी तो उसके बाद हम इसको लेकर भी बताएंगे कि आखिर प्रियंका चौधरी का नाम क्यों काटा गया और इसको लेकर आज कितनी मेहनत हुई, किन किन लोगों ने प्रियंका चौधरी के नाम को लेकर तमाम प्रकार के प्रयास किए, वो सारी की सारी बात सूची जारी होने के बाद बताएंगे। साथ ही साथ ये भी कहना चाहेंगे कि अगर आप लोगों ने ट्विटर पर हमें फॉलो नहीं किया है तो तुरंत प्रभाव से कर लीजिए।